नमस्कार, मैं हूं Dr Vinod Gore, cancer surgeon, Sahyadri hospital Pune. मैं Sahyadri Hospitals पुणे में पिछले 12 सालों से काम कर रहा हूं। Cancer के treatment में और Cancer के Surgery में हमने कई पेशेंट की सहायता करने की कोशिश की है। हम आज Electrochemotherapy के बारे में चर्चा करेंगे और ये विषय को सुलझाने की कोशिश करेंगे कि Cancer chemotherapy किन पेशेंट में इस्तेमाल की जाती है। Cancer के treatment में Surgery, Chemotherapy और Radiotherapy ये तीन traditional treatment option हमेशा रहते हैं। Cancer के हर पेशेंट के मन में ये सवाल पैदा होता है कि क्या इसके अलावा भी कोई ट्रीटमेंट के ऑप्शन है और क्या मैं ठीक होने के चांसेस किसी और ट्रीटमेंट ऑप्शन से बढ़ सकते हैं या मैं किसी अदर ट्रीटमेंट से ठीक हो सकता हूं। Electrochemotherapy Cancer treatment के लिए रिलेटिवली एक नई मोडालिटी है। सन 2012 से हम Sahyadri Hospitals पुणे में Electrochemotherapy के जरिए पेशेंट की ट्रीटमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। Electrochemotherapy के बारे में हमने कई संशोधन भी किए हैं। हमने इंडिया में बना मेड इन इंडिया Electrochemotherapy का नया मशीन भी बनाया है। हर Cancer के पेशेंट में यह सवाल पैदा होता है कि क्या मेरे लिए कोई और विकल्प Cancer treatment के लिए अवेलेबल है, और हर पेशेंट के और हर पेशेंट के रिलेटिव के मन में ये सवाल पैदा होना जायज है। लेकिन Electrochemotherapy या Cancer की कोई भी मोडालिटी हर Cancer में काम नहीं करती। जैसे कि कई Cancer में Surgery का इस्तेमाल ज़्यादा होता है और Surgery ज़्यादा असरदार होती है। कई Cancer में Chemotherapy यूज की जाती है, जैसे कि लिम्फोमा जैसे जो Cancer है जिसमें Chemotherapy का ज़्यादा रोल है, Surgery का ज़्यादा रोल उसमें नहीं होता। कोई Cancer ऐसे होते हैं जिसमें Radiotherapy का ज़्यादा रोल है और वो सिर्फ Radiotherapy के जरिए ही ठीक किए जाते हैं। और कई Cancer ऐसे हैं जिसमें Surgery और Chemotherapy, Chemotherapy और Radiotherapy ऐसे कॉम्बिनेशन का यूज होता है। तो हर Cancer अलग होता है और हर Cancer की ट्रीटमेंट भी अलग होती है। वैसे ही Electrochemotherapy हर कोई Cancer में इस्तेमाल नहीं की जाती। Electrochemotherapy कई स्पेसिफिक cancers में ही इस्तेमाल की जाती है। ज्यादातर हम देखेंगे तो Electrochemotherapy का इस्तेमाल प्रमुखतः दो Cancer में होता है, एक है Skin के Cancer और दूसरे है Superficial cancer. अभी Skin के जो Cancer है जिसमें Electrochemotherapy का यूज होता है वो है basal cell carcinoma, melanoma and squamous cell carcinoma. ये Skin के जो Cancer है वो यूरोपियन कंट्री में ज्यादा पाए जाते हैं और बहुत सारी यूरोपीय कंट्री में Electrochemotherapy ये पहला ऑप्शन है स्किन के कैंसर को ट्रीटमेंट देने का। हमने भी Sahyadri Hospitals में कई स्किन के कैंसर को Electrochemotherapy के जरिए ठीक करने की कोशिश की है। कई स्किन के कैंसर जैसे कि बेजल सेल कार्सिनोमा जैसे जो कैंसर है, जिसमें सिर्फ Electrochemotherapy के जरिए भी हमने वो कैंसर को ठीक किया है और क्यूरेटिव ट्रीटमेंट दी है। अभी दूसरा जो प्रकार है कैंसर का जिसमें Electrochemotherapy का इस्तेमाल होता है वो है Superficial cancer. अभी Superficial cancer कौन से है? तो मुंह के कैंसर हो सकते हैं, ब्रेस्ट का कैंसर हो सकता है, पेनिस का कैंसर हो सकता है, चेस्ट वॉल या एब्डोमिनल वॉल के कैंसर हो सकते हैं। तो इन सभी Superficial cancer में ये Electrochemotherapy इस्तेमाल की जाती है। मुंह के कैंसर में कई मरीजों में ये Electrochemotherapy का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन मुंह के जो कैंसर है इसमें जो एडवांस केस, एडवांस स्टेज के कैंसर है, जैसे कि चौथे स्टेज के कैंसर है जिसमें ऑलरेडी Surgery हुई है, Surgery के लिए भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, Radiotherapy भी हुई है उसके लिए भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है और Chemotherapy को भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, मतलब बाकी की मोडालिटी सब कुछ इस्तेमाल करके हुई है और वो पेशेंट में पैलिएशन करना है, मतलब उनका पेन कम करना है, ब्लीडिंग कम करना है, ऐसी जगहों में Electrochemotherapy का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप ये सोच रहे होंगे कि सिर्फ पैलेटिव पेशेंट में ही इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है। तो जो पेशेंट है जिसमें बाकी ट्रीटमेंट के ऑप्शन ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो चुके हैं और कैंसर बार बार आ रहा है, जैसे कि मुंह के कैंसर है, इन पेशेंट में हमें सिर्फ ट्रीटमेंट करके कैंसर को ठीक नहीं करना है। हम जानते हैं कि ये कैंसर ठीक नहीं होता, लेकिन वो पेशेंट में बहुत बार फंगेटिंग मास रहते हैं, बहुत बार उसमें मैगेट्स रहते हैं, ब्लीडिंग होता है, उनको बहुत सारा पेन दर्द होता है। तो ये चीज़ों को भी हमको ठीक करना या इस चीज़ों से पेशेंट को राहत देना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये ट्रीटमेंट मोडालिटी का इस्तेमाल करके उनका जो पेन है, उनका जो ब्लीडिंग है, उनका जो ट्यूमर साइज बढ़ रहा है, वो सब करना भी उतना ही जरूरी रहता है जितना कि क्योर करना जरूरी रहता है। क्योंकि ये जो लास्ट स्टेज के पेशेंट है उनमें पेन से या ये फंगेटिंग मास या ब्लीडिंग से मुक्ति देना ये भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये Electrochemotherapy इन पेशेंट में एक अच्छा विकल्प के रूप में आगे आई है। अभी दूसरा जो मैंने पहले हमने डिस्कस किया कि जो क्यूरेटिव इंटेंट से करते हैं स्किन कैंसर में, तो यूरोपीय कंट्री में ये व्हाइट स्किन के कारण बहुत सारे लोगों में स्किन कैंसर रहते हैं और वहां पे ये क्यूरेटिव इंटेंट से ट्रीटमेंट की जाती है। वहां दो विकल्प विकल्प रहते हैं, एक तो Electrochemotherapy के जरिए कैंसर को ठीक करना या फिर दूसरा Surgery करके करना। तो बहुत सारे पेशेंट में सिर्फ Electrochemotherapy से स्किन कैंसर को ठीक किया जा सकता है। हमने भी हमारे हॉस्पिटल में पांच पेशेंट में स्किन कैंसर के Electrochemotherapy सिर्फ देके आ, उसी ट्रीटमेंट से cancer को ठीक करने की कोशिश की है और मैं बताना चाहूँगा कि वो सभी पेशेंट अच्छे हैं। दूसरा सवाल हमारे मन में हमेशा आता है कि ये पैलेटिव ट्रीटमेंट में इसका इस्तेमाल होता है तो फिर क्यूरेटिव ट्रीटमेंट में क्यों नहीं? जरूर उसका इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन उसके लिए ज़्यादा संशोधन की जरूरत है। वो हम कर रहे हैं कि ब्रेस्ट के कैंसर है, मुंह के कैंसर है, जिसमें Surgery से पहले ये ट्रीटमेंट देके वो ट्यूमर को छोटा करेंगे और वो छोटा ट्यूमर करने के बाद ऑपरेशन करेंगे। ऐसे न्यू एडजुवेंट ट्रीटमेंट के रूप में भी Electrochemotherapy का इस्तेमाल भविष्य में हो सकता है, लेकिन उसके लिए हमें और ज़्यादा संशोधन की जरूरत है। हम Sahyadri Hospitals में उसके बारे में संशोधन कर रहे हैं और मुझे आशा है कि आने वाले दिनों में हम इसके बारे में संशोधन करके वो विकल्प अर्ली स्टेज cancer में भी आप लोगों को देने की कोशिश करेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि Electrochemotherapy किन पेशेंट में इस्तेमाल की जा सकती है इसके बारे में आप समझ गए होंगे। तो आपके मन में इसके बाद भी कुछ शंकाएं रहेंगी तो हम आपसे कभी भी जुड़ सकते हैं। हमारा नंबर हमने नीचे दिया हुआ है, तो आप हमें फ़ोन करके उस पर आपके सवाल पूछ सकते हैं। धन्यवाद।